नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, आप सभी के लिए राजस्थान हाई कोर्ट से क्लर्क भर्ती 2020 को लेके एक Latest Update है वो लेकर आया हूं। और Latest Update ये है कि राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा क्लर्क भर्ती 2020 को पूरी तरह से कैंसिल या फिर रद्द कर दिया है। जी हां दोस्तों, डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा कि आखिरकार राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा इस भर्ती को क्यों कैंसिल किया गया है। मेरे साथ है वो आप बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा क्लर्क भर्ती 2020 को लेके 19 मार्च 2020 को एक विज्ञप्ति जारी की गई थी और विज्ञापन संख्या था दो सौ बयासी। इसी विज्ञापन संख्या के तहत है ये विज्ञप्ति या इस भर्ती का नोटिफिकेशन वो जारी किया गया था। और इस भर्ती की जो मेन एग्जाम है वो 13 मार्च 2022 को है वो आयोजित की गई थी। तो ऐसे में काफी सारे जो कैंडिडेट हैं इस एग्जाम में भी बैठे थे और काफी सारे जो कैंडिडेट हैं इस एग्जाम को क्वालिफाई भी किया था। लेकिन यहाँ पे ऐन वक्त आते आते 3 जून 2022 को राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा इस भर्ती को कैंसिल कर दिया है। अब दोस्तों, आप मेरी स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन वो देख रहे हो जो कि 3 जून 2022 को जारी किया गया और इसमें बिल्कुल साफ-साफ ये लिखा गया है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि एडवर्टाइजमेंट नंबर दो सौ बयासी उन्नीस मार्च 2022 is hereby cancel. अब यहाँ पे देखिए भर्ती को तो कैंसिल कर दिया, लेकिन यहाँ पर राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा एक छोटी सी गलती हो गई है। और गलती ये हो गई है कि जो एडवर्टाइजमेंट नंबर दो सौ बयासी यहाँ पे देखिए इसकी जो डेट डाली गई है वो 19 मार्च 2022 डाली गई है, जबकि ये 2022 नहीं है, ये है 2020। कैसे मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे वो दिखा देता हूं। तो देखिए, ये देखिए विज्ञापन संख्या आप देख रहे हैं ना यहाँ स्क्रीन के ऊपर, और ये देखिए 19 मार्च 2020 को ये जारी किया गया था और ये विज्ञापन संख्या है दो सौ बयासी। तो यहाँ पे देखिए राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा एक छोटी सी ये गलती हुई है, कोई बात नहीं, गलती हो सकती है, एक मानवीय ये भूल है, टाइपिंग की मिस्टेक है। लेकिन यहाँ पे देखिए बिल्कुल साफ-साफ यहाँ पे कहा गया है और आप यहाँ पे देख सकते हो, और ऊपर यहाँ पे देखिए कहा भी गया है कि एडवर्टाइजमेंट नंबर दो सौ बयासी डेट 19 मार्च 2020 यहाँ पर सही है, लेकिन नीचे यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक है वो हो चुकी है और कहा गया है कि ये भर्ती है वो यहाँ कैंसिल हो चुकी है। ये थोड़ा इंग्लिश में वर्जन है, थोड़ा सा मैं आपको इसको हिंदी में कन्वर्ट करके वो दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने देखिए वर्ड में फाइल है वो इसको कन्वर्ट करके बनाई है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल साफ-साफ यहाँ पे कहा गया है कि ये जो विज्ञापन संख्या है वो पूरी तरह से ये रद्द है वो किया गया है। अब ये रद्द क्यों किया गया है दोस्तों, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देखिएगा कि इस भर्ती को लेके एक शिकायत है वो थाने में है वो दर्ज हुई और यहाँ पे देखिए थाना कोतवाली दौसा में मामला दर्ज किया गया था और जब ये मामला दर्ज हुआ तो यहाँ पे देखिए टीम के द्वारा इन्वेस्टिगेशन है वो किया गया और उसमें है यहाँ पे देखिए पेपर लीक मामले की जांच हुई थी और जांच में वो सही पाई गई थी। तो ऐसे में यहाँ पे राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा कैंडिडेट या फिर बेरोजगारों के हित को ध्यान में रखते हुए बड़ा फैसला लिया गया है कि इस भर्ती को पूरी तरह से यहाँ पे रद्द किया जाता है। और साथ में देखिए यहाँ पे हाई कोर्ट के द्वारा यह भी किया गया है कि इस भर्ती को लेके एक नया जो विज्ञापन है, एक जो नया एडवर्टाइजमेंट है वो जारी किया जाएगा और जिसके अंदर यहाँ पे देखिए कैंडिडेट को आयु में और फीस में है वो छूट है वो दी जाएगी। तो फाइनली दोस्तों मैं आपको यही कहूंगा कि ये जो भर्ती है वो पूरी तरह से रद्द हो चुकी है। अब जो साथी हैं अगर ये ऑर्डर भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के लिए देखिए आपको राजस्थान हाई कोर्ट की वेबसाइट पे विजिट करना है, यहाँ पे रिक्रूटमेंट में जाना है, नया पेज ओपन होगा और यहाँ पे देखिए राजस्थान हाई कोर्ट यहाँ पे क्लर्क सेकंड ग्रेड का लिंक आपको मिल जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है, नया पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए इनका जो लेटेस्ट और नोटिफिकेशन है, notice regarding cancel of entry selection process from the stage issue of advertisement. तो कहने का मतलब है आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं और नोटिफिकेशन है वो आप आराम से पढ़ सकते हैं। फाइनली कैंसिल हो गई है। तो भैया ये तो बड़े दुख की बात है। यहाँ पे मेरी राय बताऊं तो मुझे बड़ा दुख हुआ क्योंकि काफी सारे ऐसे हमारे साथी थे जो काफी दिनों से 2020 से लगातार इस भर्ती का इंतजार कर रहे थे, काफी मेहनत भी की थी, काफी पढ़ाई भी की थी, लेकिन ऐन वक्त पे किसी एक की गलती की वजह से हर्जाना सभी बेरोजगार साथियों को यहाँ पे भुगतना पड़ रहा है। तो ऐसे में मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, देखिए पेपर तो लीक हुआ है, ये तो यहाँ पे देखिए कोर्ट के द्वारा या राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा मान लिया गया है, लेकिन ये जो पेपर लीक हुआ है तो इसमें यहाँ पे राजस्थान हाई कोर्ट की कहां तक गलती है और राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा ये जो कैंडिडेट के हित में फैसला लिया गया है, भर्ती कैंसिल करने को लिए जो फैसला लिया गया है, वो आपकी राय में कितना सही है और कितना गलत है, कमेंट में अपनी राय हो जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों यही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला था। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार इस वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में भी हो शेयर करना। और दोस्तों यहाँ पे एक और जानकारी आपको देना चाहूंगा चलते चलते, जैसे इस भर्ती के बारे में कोई नया नोटिफिकेशन आएगा या फिर कोई भी Latest Update आएगा तो आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी जरूर जानकारी दूंगा। इसलिए यदि आप हमारे चैनल पे नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन है उसे भी दबा लीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन है यहां से इसको भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं हमारे चैनल पर कोई भी एक वीडियो अपलोड करूं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आप तक वो पहुंचे। क्योंकि हमारे इस चैनल पर आपको शिक्षा जगत से जुड़ी हर प्रकार की जानकारियां हैं वो समय समय पे वो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।